हे गाइस, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Yes Bank के बारे में। देखिए Yes Bank में अगर आप देखो तो Market ओपन होते ही लोग जो है ऑर्डर लगा दे रहे हैं और कम से कम मिनिमम की बात की जा रही है तो 18 करोड़ या 20 करोड़ का माल जो है डेली उठाया जा रहा है। डेली एटलीस्ट 30% जो है माल पर डे खत्म हो रहा है। मतलब कब खत्म हो जाएगा ये बोलना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि लोगों का इंटरेस्ट Yes Bank में बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा। और Yes Bank के लिए जितनी बड़ी खबर नहीं है उतनी बड़ी उसके लिए इज्जत आई है। देखिए पैसा बाद में होता है, उसके पहले आता है प्रेस्टीज, सही है, सबसे पहले इज्जत आती है जो कि Yes Bank को वापस मिल चुका है। और आज के डेट में भी अगर लगभग देखोगे तो पास्ट टू डेज से ये जो है, पास्ट टू डेज से देखोगे तो मिनिमम जो है ये टेन परसेंट का सर्किट मार रहा है। और शायद बहुत ही कम ही देखने को मिलता है कि Yes Bank में हाल फिलहाल में आपको जो लगभग टेन परसेंट का सर्किट, फाइव, फाइव परसेंट तो चलता था, टेन परसेंट मतलब समझ रहे हो ना, दो दिन को ये एक ही दिन में कवर कर रहा है। क्योंकि देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ Yes Bank को जो है वो ब्रांड वैल्यू था वो वापस मिल चुका, वापस मिल चुका है। अभी जो रेटिंग था सी एल एस ए की तरफ से Yes Bank का जो रेटिंग है वो डिक्रीज कर दिया गया था, लेकिन वापस जो है Yes Bank को वही पोजीशन दिया जा रहा है धीरे धीरे। मतलब लोगों का ट्रस्ट बढ़ जाएगा और जितना डिपॉजिट है वो बढ़ जाएगा और Yes Bank फिर से जो है पटरी पे आ चुका होगा। और आज के रेट में भी अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो Market ओपन कितना में हुआ था तो 18.25 के आसपास, हाई कितना में गया था तो लगभग 19 के आसपास गया था, लो कितना में गया था तो 18.05, मतलब लो जाने का संभावना बहुत बहुत ही कम है, बहुत ही कम है। और यहाँ पर देखिएगा तो भाई करोड़ों में यहाँ पर वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, 48 से भी ज़्यादा, सोच लीजिए इतना बड़ा, और करोड़ों क्वांटिटी लोग उठाने के लिए तैयार है, कोई बेचने के लिए तैयार ही नहीं है। और यहाँ पर अगर हम डिलीवरी की बात करते हैं तो डिलीवरी में लगभग जो है thirty seven percent, thirty seven point one five percent है, 18 करोड़ के आसपास जो है लोगों ने माल उठाया है आज के डेट में भी। यस्टरडे लगभग 20 करोड़ के आसपास उठाया गया था और उससे भी पहले अगर देखो तो वहाँ पर भी आपको जो है अराउंड 10 टू 20 करोड़ के बीच में ही उठाया गया था। और भाई यही तो वो Yes Bank है जो हमारे पास हुआ करता था। लगभग अगर आप देखोगे तो वन मंथ में स्टॉक जो है 50% दौड़ चुका है, केवल वन मंथ में स्टॉक जो है 50% दौड़ चुका है। और Market ओपन होते ही लोग जो है A M O after market order लगाना स्टार्ट कर देते हैं। और भाई यहाँ अगर आप चार्ट देखो तो देख लीजिए धड़ से ऊपर कोई ऑप्शन ही नहीं है। अगर फाइव डेज का चार्ट देखो तो केवल सर्किट ही दिखाया जा रहा है, यहाँ से यहाँ सर्किट देखे, बीच में जो थोड़ा बहुत आपको वीकनेस डराने का काम करता है यहाँ पर देख लीजिए, लेकिन यहाँ पर तो धड़ से ऊपर है भाई, कोई ऑप्शन ही नहीं है, खरीदने के अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं दिखाई यहाँ पर नहीं देता। कहाँ पर? Yes Bank में। तो यहाँ पर हम समझने की कोशिश करेंगे, सही है। Yes Bank के बारे में हम बात करें, जो रेटिंग एजेंसी है ब्रिकवर्क रेटिंग बी डब्ल्यू आर आपको बताया जा रहा है, हैज़ अपग्रेड द रेटिंग. तो रेटिंग को अपग्रेड करने का मतलब समझ लो ना, इसका जो प्रेस्टीज है वो वापस आ जा रहा, लोगों का जो बिलीफ सिस्टम है वो वापस आ जाएगा। अब लोगों को वो वाला मतलब राणा कपूर, अ, जी वाला जो है Yes Bank नहीं रहा, अब ये बदल चुका है, ये सारे बैंकों की तरह जो है बदल रहा है, जैसे कि I C I C, Axis, H D F C तो बहुत बड़ा है भाई, उसका नाम लेना मतलब ये छोटा पड़ जाएगा उसके सामने। तो क्या बताया जा रहा है, बी बी प्लस आपको बताया जा रहा है। सोचिए पहले इसका मतलब पहले इसका जो रेटिंग था काफ़ी घटा दिया गया था, अभी बी बी प्लस में किया जा रहा है। इसका मतलब क्या होता है समझने की कोशिश करेंगे, सही है। इसका मतलब है कि स्टेबल, सही है, ये आपको स्टेबल <coughs> स्टेबल का मतलब क्या, आपको ज़्यादा कोई रिस्क नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बी डब्ल्यू आर डी का मतलब देखिए, अब एक प्रॉब्लम था, प्रॉब्लम क्या था कि भाई Yes Bank चार सौ रुपये का शेयर था और ये लगभग सिक्स रुपीज़ पे आ चुका था। लोगों को डर लगा था कि भाई यह बैंक नहीं बचने वाली है कि नहीं। एक डर सा होता है कि भाई अब क्या बचा ही है, फोर हंड्रेड रुपीज़ था, अब सिक्स रुपीज़ पे आ चुकी है, या या, या टेन रुपीज़ के आसपास ऊपर नीचे जा रही है, अब क्या बचा है, कुछ भी नहीं बचा। तो वहाँ पर क्या उम्मीद थी, वहाँ पर उम्मीद थी कि भाई डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट कर सकता है और एक्सपेक्टेड टू बी डिफ़ॉल्ट, उम्मीद की जा रही है कि कर सकता है, डिफ़ॉल्ट कर सकता है। अब करेगा नहीं करेगा वो तो भाई मैनेजमेंट के हाथ में रहेगा कि क्या हो सकता है नहीं कर सकता। लेकिन अब क्या किया गया है कि द रेटिंग अपग्रेड फैक्टर्स, देखिए ये क्यों, improvement in capitalisation rating of the bank, strong share holder based, मतलब यहाँ पर जो है कैपिटलाइजेशन में आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिला, जो कि बहुत अच्छी बात है। और भाई Yes Bank हार नहीं मानने वाला, डी एच एफ एल से भी इसने जो है पैसा वसूला और अंबानी जी से भी उसने जो है पैसा वसूला है, है कि नहीं है। उनके मतलब जो ऑफिस वगैरह है वो सभी जो भी है क्या कर लिया गया है, एक्वायर कर लिया गया है, जो भी है ऑक्यूपेशन। अब देखिए भाई, अब जो भी किया है, ये नहीं बोलूँगा कि Yes Bank ने गलत किया, भाई पैसा लिया है तो वापस तो करना ही है ना, अगर वापस नहीं करोगे तो भाई जो भी है अब वापस लेने के लिए कुछ तो करेंगे। तो ये जो है स्ट्रॉन्ग शेयर होल्डर बेस्ड आपको दिखा, देखने को मिल रहा है, जो कि एक ऐसा एक्सपीरियंस है जो ये मेंबरशिप का बात की जा रही है। मैं मेंबरशिप यहाँ पर बता रहे हैं, जितने भी मेंबर वाले हैं, तो यहाँ पर एजेंसी ने खुद ही बोला है, इसके दम पे जो है Yes Bank भाग पा रहा है। देखिए एक कंपनी है जिसके इंटरनल न्यूज़ आती है, ये बोलती है कि भाई मेरा जो कंपनी है बहुत स्ट्रांग बनता जा रहा है, तो ये इंटरनल न्यूज़ है, बाहर वाले नहीं बोल रहे। इसका मतलब ये क्या है कि कुछ तो अलग हो रहा है जो हमें नहीं पता, और डेली डेली माल भी बहुत ज़्यादा हाई क्वांटिटी में खरीदा जा रहा। तो इससे ये साफ होता है कि भाई Yes Bank अब जो है डिफ़ॉल्ट नहीं करने वाला और ये स्टेबल हो चुका है। डिफ़ॉल्ट नहीं करने वाला तो मुझे लगता है कि लंबे समय में कोई टेंशन वाली बात नहीं है। वो ये बताना चाहते हैं कि लंबे समय में देखिए, अभी भसीन जी की अगर हम बात करें तो वो भी बड़ा बड़ा टारगेट दे रहे थे भाई, वन फिफ्टी रुपीज़ का, हंड्रेड रुपीज़ का, कभी कभी तो मान लीजिए फोर्टी रुपीज़ का टारगेट दे रहे थे। बहुत सारे यूट्यूबर थे वो भी बहुत बड़े बड़े टारगेट दे रहे थे, बोले आपका पैसा डबल हो जाएगा, वो तो हो ही गया। बहुत सारे लोग थाउजेंड परसेंट का टारगेट दे रहे थे। अब भाई उम्मीद है सबकी अलग अलग उम्मीद है, सबका अलग अलग रिसर्च है, लेकिन ये नहीं बोलूँगा कि भाई Yes Bank thousand percent का रिटर्न दे देगा। बैंकिंग सेक्टर में थोड़ा भाई इतना ज़्यादा रिटर्न मिलना मेरे उम्मीद से शायद मुझे डर लग रहा है कि इतना ज़्यादा रिटर्न नहीं दे पाएगा, लेकिन वन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न नहीं दे, नहीं दे पाएगा, सही है। अब इसका मतलब ये नहीं कि ये प्रॉफिट नहीं देगा, है कि नहीं। सारे बैंकिंग सेक्टर जैसे चल रहा है वो वैसे भी चलेगा। और देखिए ये जो खबर आई है ये कब आया है, सबसे पहले तो मैं आपको डेट दिखाऊंगा ताकि आप कंफ्यूज ना हो। देखिए आपके सामने डेट दिखाऊंगा तो आपको डर नहीं रहेगा। हम्म, नीचे यहाँ पर देख लीजिए, आज के डेट में ये खबर आई है। आज के डेट में 9:51 मतलब टेन ओ क्लॉक बोल सकते हैं, चलो भाई ठीक है, टेन ओ क्लॉक के आसपास ये खबर आई है। तो ये एक्सटर्नल न्यूज़ आई है टेन ओ क्लॉक, इंटरनल न्यूज़ हो सकता है कि एट ओ क्लॉक के आसपास ही आ चुकी होगी, है कि नहीं। इंटरनल न्यूज़ जो है वो एट ओ क्लॉक के आसपास ही आ चुकी होगी, जहां से लोगों ने बहुत बड़ा हाई क्वांटिटी खरीदना स्टार्ट कर दिया गया होगा और टेन ओ क्लॉक के आसपास जो है Market में ये खबर फैल चुकी है।
और उसके बाद यहाँ पर एक और देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको ये भी बताया जा रहा है, डेट भी बताया जा रहा है, सही है। CARE rating has upgrade the bank, जो बैंक का जो रेटिंग है वो अपग्रेड कर दिया गया है। और क्या कर दिया गया है तो स्टेबल आउटलुक कर दिया गया है। जब लोगों को पता चलेगा, जितने भी शेयर होल्डर ने यहाँ पर पैसा लगाया होगा, छोटे बड़े निवेशकों ने यहाँ पर पैसा लगाया होगा, और वो ये सोच रहे होंगे कि भाई अब चलो Yes bank में हमने पैसा लगाया है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अब डूबने वाला पैसा नहीं है। लोगों को अब ये फील हो जाएगा कि भाई अब डूबने वाला पैसा नहीं है, अब जो है पैसा केवल ऊपर की ओर ही जाते हुए बनेगा, लेकिन टाइम लगेगा। मतलब ये तो है कि सेफ्टी मिल चुकी है, है कि नहीं। पहले सेफ्टी होता है, है कि नहीं, उसके बाद प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिलता है भाई, है कि नहीं। तो यहाँ पर वो बताना चाहते हैं कि भाई सेफ्टी मिल चुकी है और आज के डेट में भी ये खबर है, मतलब आने वाले दिनों में कुछ भी हो सकता है। तो एक भी अगर शेयर बेचे तो हो सकता है कि भाई अच्छा खासा मौका आप खो दोगे, तो मेरे ख्याल से होल्ड रखो। और आप खुद ही देख सकते हो आपके आंख के सामने यहाँ पर जो टाइम दिखाया जा रहा है उसमें कितना डिफरेंस है। और ये देख सकते हैं टेन मिनट्स अगो, फिर यहाँ पर Yes bank के ऊपर वही खबर आ रही है। तो भाई इसको हल्के में मत लीजिएगा, सही है। ये जो खबर आ रही है इसका मतलब इसका जो प्रेस्टीज है वो वापस मिल चुका। और भाई देखो एक बार अगर प्रेस्टीज और ब्रांड वैल्यू आपका वापस मिल गया ना, तो इसका याद रखिएगा आपका ट्रेडमार्क बस अच्छा होना चाहिए, प्रॉफिट तो आपको हर जगह से देखने को मिल जाएगा, सही है। तो देखिए पहले लोगों को डर था कि डूब जाएगी, अब लोगों को ये लगेगा कि नहीं भाई अब कुछ नहीं होने वाली है, ये सही है कि नहीं। तो ऐसे मेरे ख्याल से बोलूँगा कि देखिए बैंक बहुत तकलीफ़ों से गुजर चुकी है और बैंक, ये बैंक का कोई गलत नहीं, कोई गलती नहीं थी, सही है। ना ही इकोनॉमी का कोई प्रॉब्लम था, ना ही मैनेजमेंट वीक था, ना ही इनका बिजनेस करने का तरीका गलत था। तो अगर कुछ गलत था तो वो जो बाहर वाले लोग थे, जो बाहर वाले लोग जो बैंक के अंदर आके कुछ गड़बड़ी कर रहे थे, वो राणा कपूर जी थे, सही है। तो वो इंसान को निकाल फेंका गया है। तो हम अब इस बैंक पर ट्रस्ट कर सकते हैं, है कि नहीं, क्योंकि जितनी गंदगी थी वो साफ़ हो चुकी है। हमारी गवर्नमेंट है, सेबी है, आरबीआई है, सब कुछ पीछे पड़े हुए हैं भाई, और बैंक को पूरी तरीके से क्लीन भी कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी दिया गया था। तो अब ये हो सकता है कि अच्छे रास्ते पर चलेगा और प्रॉफिट देने का काम करेगा। और हालांकि अगर आपको बिलीव नहीं है तो मैं आपको खुद का वीडियो देखिए डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दे दिया गया है। हालांकि मैं इसलिए नहीं कि अपने व्यूअर्स बढ़ाना चाहता हूँ, सही है, मैं इसलिए बताना चाहता हूँ कि आपके सामने प्रूफ रहे। Yes bank को मैंने टू हंड्रेड थर्टी सेवन रुपीज़ में मैंने खुद ही बोला था कि भाई Yes bank में आप पैसा लगाना चाहते हो डूब जाएगा। डीएचएफएल में लगभग वन हंड्रेड टेन रुपीज़ में बोला गया था। क्योंकि आप ये सोच रहे हो कि लंबे समय में आपका पैसा निकल जाएगा, नो नो चांस। अभी सोचिए Yes bank को जिन्होंने टू फिफ्टी रुपीज़ में खरीदा होगा, अभी वो सोच रहे होंगे कि भाई पैसा रिकवर होगा। एक प्लस पॉइंट में मान ले तो उम्मीद है, लेकिन उम्मीद है ना, अभी टू फिफ्टी रुपीज़ जाने में टाइम लग जाएगा भाई। बीस रुपये का शेयर सोचते ये टेन रुपीज़ के आसपास था, तो टेन से ट्वेंटी हुआ तो पैसा डबल, ये कितना डबल करेगा तब जाके टू फिफ्टी रुपीज़ होगा। तो एक मल्टी बैगर स्टॉक बनना स्टार्ट कर देगा, तभी सभी लोग खरीद लेंगे। तो किसी भी चीज़ में टाइम लगेगा, और जो चीज़ हमें टेन रुपीज़ में मिल सकती है हमें, हमें उसे टू फिफ्टी में खरीदने की क्या ज़रूरत है, है कि नहीं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, आप खुद जाके देख लो, सही है। आपको बिलीव हो जाएगा कि मैंने जो है टू हंड्रेड थर्टी सेवन रुपीज़ पे ही Yes bank को बोला था बेचने के लिए, और आज तक लोग पछता रहे हैं। और देखिए जब अच्छे प्राइस पे आया तो लगभग, अ, मुझे लगता है कि थर्टीन रुपीज़ के आसपास ही आपको बता दिया गया कि अब इसमें ज़्यादा रिस्क नज़र नहीं आता, बाकी आपकी मर्जी। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो, तो आप अपना डीमेट अकाउंट एलिस ब्लू में ओपन कर सकते हैं। भाई यहाँ पर देख लीजिए इंडिया का बेस्ट ब्रोकिंग हाउस आपको बताया जा रहा है। और देखिए अगर आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करते हो जीरोधा एंड यहाँ देख लीजिए अपस्टॉक्स जीरोधा एंजल में अगर आप ओपन करते हो तो बहुत सारे तकलीफ देखने को मिलती है, कस्टमर सपोर्ट नहीं मिल पाता। अगर आप कॉल करते हो तो वहाँ पर बिजी बताता है या कोई फ़ोन नहीं उठाता ब्रोकर लोग, सही है। और यहाँ पर देखिए आपको जो ब्रोकर लोग है कैसे कैसे आप लोगों को ये देते हैं, फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। तो अपस्टॉक में अगर आप डीमेट अकाउंट ओपन करते हो तो यहाँ पर नॉर्मल ऑर्डर आपको अच्छा खासा मिल जाएगा, सही है। एमआईएस मतलब इंटरडे में कुछ नहीं मिलेगा, मतलब उतना खास नहीं मिलेगा, सही है। कवर ऑर्डर में भी उतना खास नहीं मिलेगा और यहाँ ब्रेकेट ऑर्डर में भी उतना खास उतना अच्छा नहीं मिलेगा। रेटिंग देखोगे तो बैड है, रेटिंग अच्छा नहीं है कंपनी का। जीरोधा आ गया दूसरे नंबर पे, यहाँ पर देख लीजिए ये नॉर्मल में सही है, ये देख लीजिए एमआईएस में भी सही है, लेकिन ये ब्रेक ये कवर ऑर्डर और ब्रेकेट ऑर्डर में सही नहीं है, तो इसका जो रेटिंग है वो लो है। उसी तरीके से एंजल ब्रोकिंग दो दो में सही है, दो में सही नहीं है, तो इसका जो है एवरेज आपको रेटिंग बताया जा रहा है। और सबसे अच्छा अगर आप देखना चाहते हो तो एलिस ब्लू यहाँ पर देख लीजिए आपको नॉर्मल में भी सही है, एमआईएस में भी सही है, कवर ऑर्डर में भी सही है, ब्रेकेट ऑर्डर में भी सही है, और चारों तरफ से गुड और वेरी गुड है। एक्सेलेंट मतलब यहाँ पर आपको जितना मार्जिन यूज़ कर सकते हो, जितना अच्छी तरीके से ट्रेड करना आप कर सकते हो, सही है। और उसके बाद भाई यहाँ पर अगर आपको कस्टमर सपोर्ट नहीं मिल पा रहा, देखिए अगर आपको डीमेट अकाउंट ओपन करने में कोई तकलीफ होती है कि नहीं, कॉल करना पड़ता है, कस्टमर सपोर्ट नहीं मिलता, तो मैंने डायरेक्ट आपके लिए नंबर लाया हूँ, मैं डायरेक्ट आपके लिए नंबर लाया हूँ। आप इस नंबर पर जाके कॉल कीजिए, भाई मेरा डीमेट अकाउंट ओपन करने में ये तकलीफ आ रही है, वो तकलीफ आ रही है, डॉक्यूमेंट्स ओपन नहीं हो पा रहा, पैसा ट्रांसफर नहीं हो पा रहा, कुछ भी, तो ये आपको सपोर्ट करेंगे। व्हाट्सअप से कॉल कीजिए, एसएमएस कीजिए, सही है। तो ये मेरा नंबर नहीं है। और देखिए अगर आप यहाँ एलिस ब्लू में डीमेट अकाउंट ओपन करते हो तो यहाँ पर जो है आपको एक ग्रुप में ऐड किया जाता है एलिस ब्लू की तरफ से, जहाँ पर आपको इंट्राडे फ्यूचर ऑप्शन जितना भी है वो आपको जो है क्या प्रोवाइड करते हैं, वो आपको वहाँ पर टिप्स प्रोवाइड करते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप डीमेट अकाउंट ओपन जैसे ही कर लेंगे वो आपको ज्वाइन भी कर लेंगे, सही है। तो जैसे डिस्क्रिप्शन में लिंक आप डीमेट अकाउंट ओपन करोगे वो आपको ज्वाइन भी कर लेंगे। तो लिंक है, आप डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।